नमस्कार दोस्तों मैं हूँ स्रीजन और ये है मेरा चैनल वर्टसप गाइज आज हम आपके सर डिसकस करेंगे कैसे जाल नोट को एक औरिजिनल नोट से अब अलग करेंगे कैसे आप पैचानेंगे कि कौन सा जाल नोट है और कौन सा असली नोट है नोट अर यह कैसे अब देखते हैं इनमें से कौन सा चीजज ज है जो जाल नोट में नहीं रहता है तो यहां पर देख सकते हैं बहुत सारी सिम्बल है आपको बहुत सारी यूट्यूब भी वीमिलेगा कि जहां पर आपको देख सकते हुआ, पर गांदी जी का फोटो है, यहाँ पर 2000 लिखा हुआ रहता है, यहाँ पर ऐसे करके लिखा हुआ रहता है, यह सब थीक है, मगर एक चीज से आपको पता चल जाएगा, कि ओ नोट असली है या नकली है, ठीक है, और वो जो है यह RBI का लाइन, RBI भारत करके लिखा रहा हुआ रहता है कभी भी आप किसी तरीके का जाल नोट या कोई डूपलिकेट नोट आप अगर लेंगे तो उसमें से आपको दिखा ही देगा कि यहाँ पद जो RBI भारत है उसका जो क्वालिटी है और इसका जो क्वालिटी है इसमें हेल आन हेवन का डिफरेंस है ठीक है और और एक बाद है ये जो है ये ऐसे आपको ये green दिख रहा है अप जब आप ऐसे करोगे तो इसको यह ब्लू दिखेगा स्थाद आप लोग देख पा रहा है देखिए ये ऐसे green दिखरा है देखीye green अभी देखिए ऐसे करके यह ब्लू दिखेगा आप यह कभी भी चेंज नहीं होता कोई भी जो डूप्लिकेट या जाल नोट होता है कभी भी चेंज नहीं होता तो जब भी आप कोई 500 या 2000 का नोट ले रहे हैं 500 में भी आप दिखाता है यह देखिए यह पीला हो गया और देखिए यह ब्लू हो गया ठीक है तो जब भी आप कोई 500 या 2000 का नोट ले रहे हैं तो आप लोग ज़रूर ध्यान रखिए कि जो RBI का जो स्ट्रिप उस 500 या 2000 का नोट में है उसका जब आप लाइट में रिफलेट करोगे तो उसका कला चे नहीं हो रहा है तो उसमें जरूर कुछ फॉल्ट है उस नोट को आप accept मत कीजिए ठीक है अगर आपको मेरा इस वीडियो अच्छा लगा और यूस्फुल लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और इस वीडियो को आपके फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए ताकि सब तक इंफॉर्मेशन पहुंचे आज के लिए वस इतना ही कल मिलत एक नए वीडियो के साथ तक तक के लिए गुडबाइए